हलो नमस्कार एवरिवान आज हम बनाएंगे डाल फारा ये बिना ओईल की डिश है और आपको जरूर बहुत पसंद आएगी फारा स्टफिंग के लिए हम लेंगे उरत की छिलके वाली डाल इसे 6-7 घंटे भीगो कर अच्छे से साफ दो लें देखिए ये काफी क्लीन हो चुका है इसमें छिलका बहुत ही कम दिखाई दे रहा है और हमें चाहिए इसमें जीरा हल्दी पाउडर लेसुन हरी मिर्च और फिंग पाउडर दाल का हमने बिना पानी डाले दरदरा पेस्ट बना लिया है अब जीरा मिर्च हल्दी का पेस्ट इस दाल में अच्छे से मिक्स कर दें और अब हम बनाएंगे डो डो बनाने के लिए हमें चाहिए दो बड़ी कटूरी चावल का आटा और उसमें एड़ करें सिर्फ एक चमच नमक फिर हलका गुनगुना पानी ले और डो तैयार करें देखिए इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसे अच्छे से मलना है ना कि एक साथ जादा पानी डाल दे इसका डो काफी सॉफ्ट बनना चाहिए ठीक ना बने देखिए चावल का डो काफी अच्छा लग चुका है अब हम इस तरह का इटली स्टीमर गरम होने के लिए रख देंगे फारा बनाने के लिए थोड़ा सा डो हाथ में लेकर पूरी शेप हम हाथ से ही बनाएंगे इस तरह से फिर उस पे हलका सा नमक स्प्रेड करेंगे और एक चमच दाल का पेस्ट इस पूरी पर बीच में ही रखेंगे और उसे हलका सा प्रेस करके हाफ फोल्ड कर दीजिए और उसे साइड से धीरे धीरे प्रेस करके अच्छे से लॉक कर दीजिए देखिए ये पैक हो गया है अब हम कुछ फारे तैयार करके इस तरह से ट्रे में सेट कर देंगे और इसे इटली स्टीम में डाल देंगे आफ्टर 10 मिनिट ये देखिए ये अच्छी तरह से बन चुका है और अब इसे आप सबजी के साथ सर्फ करें आप इसे ग्रीन चटनी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं बट आज हमने इसे आलू ग्रेवी वेजिटेबल के साथ सर्फ किया है थैंक्स फॉर वाचिंग